नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे। मैं पूनम आपके साथ। शिल्पा शेट्टी के पति और businessman Raj Kundra film UT 69 से एक्टिंग में डेब्यू करने वाले हैं। ये फिल्म उनकी असली जिंदगी पर आधारित है। पोर्नोग्राफी केस में राज कुंद्रा को जेल में दिन बिताने पड़े थे। बाद में उन्हें जमानत पर रिहा कर दिया गया। राज कुंद्रा ने जेल की उस घटना के बारे में बताया जब कई लोगों के सामने उनके पूरे कपड़े उतरवा दिए गए। इस घटना ने उन्हें पूरी तरह हिला के रख दिया था और अपमानित महसूस कर रहे थे। उनका कहना है, बाहर मीडिया ट्रायल चल रहा था और अंदर उन्हें यह सब कुछ झेलना पड़ा। राज कुंद्रा ने अंग्रेजी वेबसाइट पिंक विला से बात करते हुए कहा, यह अपमानजनक है क्योंकि वो नंगा ही कर देते हैं आपको यह जांचने के लिए क्या आपने अपने बैक साइड में कोई नशीला पदार्थ छुपाकर तो नहीं ले जा रहे। वे आपको सब लोगों के सामने नंगा कर देंगे जिससे ऐसा महसूस हो कि आपने अपनी सारी गरिमा खो दी। राज कुंद्रा ने आगे कहा, आपको ऐसा लगेगा कि आपने पहले ही बहुत कुछ झेल लिया है और अब यहाँ पे भी नंगा कर रहे हैं। मीडिया तो नंगा कर ही रही थी, ऊपर से ये भी हो गया। मैं बहुत आहत था। उन्होंने बताया कि उन्हें सामान्य बैरक में रखा गया था। फिल्म में वह जेल के अनुभवों को शेयर करेंगे। 2021 में राज कुंद्रा को पोर्नोग्राफी मामले में गिरफ्तार किया गया था। वह करीब दो महीने जेल में रहे थे और 21 सितंबर को रिहा हुए। इस केस के बाद वह लंबे समय तक पब्लिक अपीयरेंस से दूर रहे, जहां कहीं भी वह दिखते मास्क पहने हुए पहुंचते। यूटी 69 के प्रमोशन के दौरान वह बिना मास्क के नजर आए। फिल्म 3 नवंबर को सिनेमाघरों में रिलीज होगी। इसी के साथ बने Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।